नमस्कार मैं हूँ आपके साथ प्रशांद बॉलिवूड एक्टर अक्षे कुमार और आमिर खान के बीच बॉक्स आफिस पर एक बार फेर से महा भिडन्थ होने वाली है दोनों ही स्टार्स की फैंस के बीच तगरी फैंस फालोईंग है ऐसे में दोनों की टककर की खबरे चर्चा का विशय बन गई है बतादे की अक्षे कुमार और आमिर खान इस साल क्रिसमस के मौके पर भिडने वाले हैं बताया जा रहा है कि ये बॉलिवूड की सबसे बड़ी टककर होने वाली है दरसल आमिर खान सितारे जमीन पर नाम की फ्लिम लेकर आने वाले हैं इस फ्लिम में आमिर खान बेहदी अलग अंदाज में नज़र आने वाले हैं इसी के साथ इस मूवी में आमिर खान के साथ साथ जैनीलिया डिसूजा भी नज़र आएंगी 20 दिसंबर को आमिर खान की ये फिल्म ठीटर्स पर दस्तक देगी वहीं इसी दिन अक्षे कुमार वेलकम टू जंगल लेकर आने वाले हैं अक्षे की ये फिल्म कॉमेडी से ओध प्रोथ होने वाली है प्लिम में अक्षे कुमार के साथ साथ काफी लंबी चौडी स्टार कास्ट भी नजर आने वाली है प्लिम में अक्षे कुमार के सदिशा पार्टनी, रवीना टेंडन, सुनील शेटी, संजिदत समित कई बड़े-बड़े स्टार्स नजर आएंगे ये फिल्म वेलकम का तीसरा पार्ट है, फैंस बड़ी ही बेसबरी से इस फिल्म का इंतिजार कर रहे हैं, लेकिन बॉक्स ओफिस पर आमिर और अक्षे के बीच होने वाली स्टकर में किसकी जीत होगी, इसे लेकर अब चर्चाएं तेज हो गई हैं बता दे की साल 2022 में भी अक्षा और आमिर खान के बीच रक्षा बंधन के मौके पर भिडन्थ देखने को मिली थी, जाएंज दिन आमिर खान की ला सिंग चड्धा रिलीज हुई थी, वहीं दूसरी तरफ अक्षा कुमार की फिल्म रक्षा बंधन रिलीज हुई थी, ये दोन कि OMG 2 Box Office पर ठीक ठाक विजनेस करने में काम्याब हुई थी लेकिन सालों से एक्टर ने एक बड़ी फिल्म नहीं दी है दो फिल्मों का Box Office पर एक साथ रिलीज होना यानि दोनों ही फिल्मों का Box Office पर नुकसान होना ऐसे में देखने वाली बात तो अब ये होगी कि आमिर और अक्षे में से कोई एक्टर अपकी फिल्म की रिलीज डेट में बदलाब करता है या नहीं अगर दोनों ही फिल्में Box Office पर ठकराईं तो दोनों ही फिल्मों की कमाई पर बुरा असर ज़रूर पड़ेगा जसे आपको क्या लगता है Box Office पर किस फिल्म की जीत होगी हमें कमेंड करके जरूर बताएं अगर ज़रूर पर अच्छे बदलाब करता है अग्ट जाता है। अबेफॉर जलो भाण। अर्षाजदर अर्षाजदर अर्षाजदर, सक्सी बेग!